दोस्तों ओपो ने लॉंच कर दिया अपनी ओपो रेनो 7 सीरीज ओव स्मार्टफोन को चायना में एंड ये स्मार्टफोन सीरीज के कुछी स्मार्टफोन इंडिया में भी जल्दी ही लॉंच होने वाले हैं इसी smartphone series में आपको तीन smartphone देखने को मिलते हैं OPPOR Reno7, OPPOR Reno7 Pro and OPPOR Reno7 SE और जो ओपो Reno7 SE smartphone होने वाला है ये smartphone इंडिया में नहीं launch होगा OPPOR Reno7 and OPPOR Reno7 Pro smartphone इंडिया में launch होगे और जो OPPOR Reno7 Pro smartphone है इस वाले smartphone के Indian price को और Indian launch date को leak कर दिया जा चुका है तो आज की वीडियो में मैं आपको पताऊंगा इस स्मार्टफोन के लिए प्राइज, इस पैसिफिकेशन्स and लाउंच डेट के बारे में तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा इन तक चलिए शुरू करते हैं बात करें इस स्मार्टफोन के डिजाइन की तो कुछ ऐसा दिखने वाला है OPPO Reno7 Pro स्मार्टफोन बैक सैट में आप आपको टॉप लिफ्ट में कैमरा मोडूल देखने को मिलेगा जिसमें के आपको तीन कैमरा के हाउसिंग देखने को मिलेगी एक LED flash देखने को मिलेगी यहाँ आपको matte finish देखने को मिलेगा नीचे OPPO की branding देखने को मिलेगी बात कर reference एट गी तो यहाँ आपको left punch hole वाला display देखने को मिलेगा पतले पतले से bells होंगे और दोस्ते आपको flat display देखने को मिलेगा तो और और यहाँ आपको काफी बढ़ी है design इस smartphone में देखने को मिलेगा मेरे को यह design काफी अच्छा लगा आपको यह design कैसा लगा आप comment करके हमें बता सकते हैं यह smartphone 7.45 mm थिक होगा and 180 gram इस smartphone का weight होगा तो काफी हलका होने वाला है बात करें इस smartphone की build quality की तो दोस्तों यहाँ आपको frosted glass back देखने को मिलेगी glass front देखने को मिलेगा and यहाँ आपको metal का frame देखने को मिलेगा तो overall यहाँ आपको काफी तगडी build quality इस smartphone में देखने को मिलेगी बात करें इस smartphone की display गी तो यहाँ आपको 6.55 inches की Full HD Plus AMOLED डिस्पले देखने को मिलेगी 90Hz का यहांब आपको refresh rate देखने को मिलेगा 180Hz का touch sampling rate होगा 920 nits का यहांब आपको peak brightness देखने को मिलेगी HDR 10 Plus certified होगा यह स्मार्टफोन 20-9 का expect ratio यहांब आपको देखने को मिलेगा यहांब आपको Corning Gorilla Glass 5 का protection इसे स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा तो display का मामलम में काफी तगड़ा स्मार्टफोन होगा एक flagship बावल की display आपको देखने को मिलेगी first refresh rate भी देखने को मिलेगा HDR 10 Plus का certification देखने को मिलेगा तो gaming के मामलम में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी and content consuming का मामलम भी यहांब आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी बात करें cameras की तो यहांब आपको triple rear camera setup देखने को मिलेगा जिसमें के 50 megapixel का main camera जो के होगा Sony का iMac 766 sensor और यहांब आपको OAS का support भी इस smartphone में देखने को मिलेगा यहांब आपको 8 megapixel का ultra wide angle lens देखने को मिलेगा and 2 megapixel का macro lens भी आपको इस smartphone में देखने को मिलेगा तो rear side से यहांब आपको काफी अच्छे cameras इस smartphone में देखने को मिलेगे बात करें selfies की तो यहांब आपको 32 megapixel का left punch hole वाला selfie camera इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा जो क्योंगा Sony का IMX709 सेंसर एंड दोस्तों इस Sony का Best Selfie Sensor है तो दोस्तों Selfies भी काफी तगड़ी क्लिक कर पाएंगा आप इस स्मार्टफोन से काफी amazing है आप आपको Selfie Camera भी देखने को मिलेगा तो overall है आपको काफी तगड़े इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेंगे बात करें performance की तो दोस्तों यहाँ आपको media tech का DMC 1200 Max प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो की 6NM अकिटेक्चर पर बनाए एक 5G प्रोसेसर है और दोस्तों काफी तगड़ी performance यहाँ आपको निकाल कर देता है gaming का मामले में and day to day usage में भी यहाँ आपको कोई दिकत नहीं आएगी heating वगर अगा issue भी आपको इस प्रोसेसर के साथ देखने को नहीं मिलेगा तो overall यहाँ आपको काफी तगड़ी performance इस प्रोसेसर से देखने को मिलेगी बात करें RAM and storage की तो दोस्तों यहाँ आपको 8GB slash 12GB LPDDR4X RAM देखने को मिलेगी and 128GB slash 256GB UFS 3.1 वाला storage आपको इस smartphone में देखने को मिलेगा तो RAM and storage के मामले में भी यहाँ आपको कोई दिकत नहीं आएगी up to 12GB RAM and up to 256GB storage आपको इस smartphone में देखने को मिलेगा बात करें इस smartphone की battery की तो दोस्तों यहाँ आपको 45W RAMH की battery देखने को मिलेगी तो battery size तो अच्छा है and आपको कोई दिकत नहीं आएगी बात करें operating system की तो दोस्तों यहाँ आपको color OS 12 देखने को मिलेगा जो की Android 11 पर बेजड होगा जी हाँ अभी के लिए आपको Android 11 देखने को मिलता है लेकिन आने वाले कुछ मैनों में यहाँ आपको Android 12 वाला update भी जल्दी इस smartphone में देखने को म मिलेगा बात करें connectivity की तो दोस्तों यह smartphone 5G को support करता है dual 4G volt यहाँ आपको देखने को मिलेगा Wi-Fi 6 होगा Bluetooth 5.2 होगा GPS का support होगा और दोस्तो NFC का भी support आपको इस smartphone में देखने को मिलेगा तो overall connectivity के मामने में यहाँ आपको सारे options इस smartphone में देखने को मिलेगे बात करें security की तो य fingerprint scanner भी इस smartphone में देखने को मिलेगा बात करें ports and buttons की तो दोस्तों यहाँ आपको USB Tab C charging port देखने को मिलेगा power on a button होगा and दोस्तो volume rocker button भी आपको इस smartphone में देखने को मिलेगा 3.5 mm headphone jack यहाँ आपको देखने को नहीं मिलेगा बात करें कुछ और features की तो दोस्तो camera module and जो smartphone है उसकी thickness इसके बीच में जो gap है वहाँ आपको चारो तरफ RGB light देखने को मिलेगी जो की notification आने पे on होगी तो यह वाला feature मेरे को काफी त्रड़ा लगा आपको इस feature कैसा लगा आप comment करके हमें बता सकते हैं बात करें इस smartphone के color variants की तो दोस्तों यह smartphone चाइना में 3 color variants में launch हुआ है Star Rain Wish, Morning Gold and Midnight Black color में एने तीनो color variants आपको इंडिया में भी देखने को मिलेंगे बात करें इस smartphone के leaked price की तो दोस्तों इंडिया में smartphone 41-43,000 रुपे का price में launch हो सकता है यह leaked price है मैं आपको कोई भी confirmation नहीं दे सकता लेकिन कहा जा रहा है कि यह smartphone इसी price point पे launch होगा अगर इस smartphone इस price point पे launch होता है तो क्या आप इस smartphone को buy करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे आप comment करके हमें बता सकते हैं बात करें इस smartphone की launch date की तो दोस्तों इंडिया में smartphone January के महिने में launch होगा जी हां दोस्तों यही ती कुछ बात है जो मैं आपको OPPO Reno7 Pro smartphone के बारे में बताना चाहता था आज क नेक्स्ट वीडियो के लिए तना है वीडियो पसंदा आओ तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना और मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैन्द जैवार